बिस्मिल्य रह्मानि रहीम, असलाम लेकुम माई यूट्योब फैमली, वेल्कम बैक टू माई यूट्योब चैनल, तो कैसे हैं आप सब, उमीद करते हूँ कि आप सब ठीक होंगे, मैं हूँ महनूर रहान और आप देख रहे हैं महनूर स्पूर्ट कॉर्णर यूट्योब च बाउडर तो ऑफ्यूप मेश करके उसमें सारे स्पाइसे जाइड करेंगे और ग्रीन चिले और करियंडर को हम जौब करके अड़ कर देंगे तो ये आप देख सकते हैं सब इंगरीडियंट करके मिने प्रॉपरली से मिक्स कर दिया है तो अब है जी स्नैक्स शेपिंग टा बट मुझे इस तरह की शेप्स पसंद है मैंने कुकी कटर के हल्प से सारी शेप्स रेडी कर लिए आप इसे सिंपल राउंड शेप में बिना सकते हैं तो चलिए अब हम चलते हैं इसकी कॉटिंग की तरफ जिसके लिए मैंने एक बीटर नेग ले लिया है और ब्रेट क्रम्स ले लिए स्नैक्स को सबसे पहले बीटर नेग में दूनों साइट से डिप करेंगे तो अब इसे ब्रेट क्रम्स में प्रॉपर्ली दूनों साइट से कोट करेंगे इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए हम सारे पोटैटो स्नैक्स रेडी कर लेंगे तो यह आप देख सकते हैं बहुत attractive से potato snacks fry होने के लिए बिल्कुल ready है तो अब snacks को shallow fry करने के लिए pan में मैं ने oil घरम होने के लिए रख दिया है तो ये आप देख सकते हैं, oil घरम हो चुक है, अब इसमे स्नेक्स एड़ कर देंगे तो आप इने डीफ फ्राइ भी कर सकते हैं बड़ ये ओल बहुत जादा अब्सॉर्ब करेंगे जो के हल्थ के लिए बहुत जादा हामफुल हैं तो इसलिए मैंने शेलो फ्राइ करी हूं तो एक साइड को खोने के बाद मैंने इसके साइड स्टरंड कर दी हैं और ये आक्स रेसिपी को जुरूर ट्राइ कीज़ेगा जो के बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं अब दीचे मुझे इजाज़त अलाहाफिज